जाने कैसा है चिनास्वामी की पिच कमिजराज विशाका पत्तनम में पहले टी डट में आस्ट्रेलिया ने मैच की अंतिन गेंद पर 127 रन का लक्षे हासिल किया था के सीए के अधिकारी ने कहा इस पिच पर शायद IPL मैच जितने रन नहीं बने लेकिन इस पर काफी रन बनेंगे हम ऐसे विकेट का इस्तिमाल कर रहे हैं जिसका उप्योग दो महीने से अधिक समय से नहीं हुआ है इसका इस्तिमाल पिचली बार विजे हजारे ट्रॉफी के दौरान हुआ था साल के समय उसके भी कोई भूमिक आने भाने की उम्मीद नहीं है अधिकारी ने कहा इस सपय पर लगभग 180 का स्कोर प्रतिसपर्धी होना चाहिए यहाँ पर पिछले टीडट इंटरनाशनल मैच फरवरी 2017 में खेला गया था जिसमें भारत ने छे विकेट पर 202 रन बनाने के बार इंगलेंड को 45 रन से हराया था भारतिये ओल राउंडर क्रुनाल पांडिया कभी मानना है कि विकेट बल्लेबाजी के अनुकूल होगा मैच से एक दिन पहले विकेट पर कुछ घास है लेकिन पूरी संभावना है कि कल तक इस से हटा दिया जाएगा क्रुनाल ने कहा मैने अब तक विकेट नहीं देखा है लेकिन इसके विजाग की तुलना में बल्लेबाजी के अधिक अनुकूल होने की उम्मीद है औस्टेलिया के तेज गेंद बाज पैट कमिन्स का हाला की मानना है कि पिछले कुछ वर्षों में पिछ की प्रकृती में काफी बदलाव आया है उन्होंने कहा पिछले कुछ वर्षों में यह अजीब विकेट रहा है पहली बार मैं 7-8 साल पहले IPL के दोरान बिंगलोर आया था पिछले कुछ वर्षों में विकेट धीमा हुआ है पैट कमिन्स ने कहा विजा कम स्कोर वाला लेकिन बेहतरी मैच था मुझे बहां की पिछ पसंद आई टी डड में आप यार कर धीमी गेंद की तैयारी करते हो लेकिन वहां आपको पता था कि अच्छी गेंद काफी अच्छी होने वाली है गेंद अंत में कुछ स्विंग होती लग रही थी